नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज के वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 20 स्टॉक से। मैं आपको 20 स्टॉक बताऊंगा फ्रेंड्स। ये 20 स्टॉक आपके पोर्टफोलियो मुझे लगता है बहुत सारा स्टॉक रहेगा। तो इसमें अगर आप Stock Market में न्यूली एंटर किए हैं, अगर आपके पोर्टफोलियो में एक बढ़िया बढ़िया स्टॉक रखना चाहते हैं, ये सारे 20 स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है आप में से बहुत सारे फ्रेंड्स के पोर्टफोलियो में ये सारे स्टॉक रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल को विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। फ्रेंड्स अभी देखिए यहाँ पे मैंने एक 10 स्टॉक का यहाँ पे लिस्ट बनाया है जो कि हज़ार रुपये के नीचे ये सारे स्टॉक है। ये सारे के सारे स्टॉक Multibagger स्टॉक है। अगर आपके पोर्टफोलियो में आप अगर हज़ार रुपये का छोटा छोटा प्राइस वाला स्टॉक लेना चाहते हैं, ये सारे स्टॉक को लेके चल सकते हैं क्योंकि ये फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends अगर बात करेंगे पहला स्टॉक के बारे में, यहाँ पे जुबिलेंट फूड्स के ऊपर आपका बिल्कुल नजर रहना चाहिए क्योंकि ये अपना बिजनेस में भी एक बढ़िया सा फ्रेंचाइजी बिजनेस में है और यहाँ पे Multibagger रिटर्न बिल्कुल दे सकता है क्योंकि वही सारे Multibagger स्टॉक है जिन्होंने पहले से भी मार्केट में बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न कमा के दिया है और सस्टेनेबल बिजनेस में भी है। और उसी हिसाब से देखेंगे ये स्टॉक में भी एक अच्छा सा करेक्शन भी हो चुका है। आप देखिए सीधा सीधा यहाँ पे कितना परसेंटेज करेक्शन पे ये स्टॉक मिल रहा है। देखिए अभी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे 44% का करेक्शन हो चुका है और उसके बाद में अगर आप देखेंगे यहाँ पे बॉटम ऑलरेडी बना चुका है। देखिए यहाँ पे एक बार यहाँ पे सपोर्ट बनाया और उसके बाद में यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट बनाया, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना चुका है। मुझे लगता है यहाँ पे बहुत बड़ा तेजी आ सकता है। अगर अभी से लेके अगर 917 तक अपना पोर्टफोलियो में रखते हैं तो यहाँ पे सीधा सीधा एक 80% का गेन आपको मिल सकता है। ठीक, एक बहुत बढ़िया रिटर्न आपको दे सकता है। अगर आप देखेंगे इसका ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे 5 साल में इसने कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया है, तो यहाँ पे देखिए 5 साल में 450% का एक Multibagger रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। तो ऐसा स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में रखेंगे तो बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न मिल सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म मतलब पूरा फुल चार्ट अगर देखेंगे, अभी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे 2155% का रिटर्न मिला है। जबरदस्त Multibagger रहा है स्टॉक। ठीक है, पहला स्टॉक है। दूसरा स्टॉक फ्रेंड्स रिलैक्सो है। फ्रेंड्स रिलैक्स में सीधा सीधा अभी 50% का आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। देखिए अभी कितना बड़ा करेक्शन पे स्टॉक मिल रहा है, यहाँ पे 962 के पास में मिल रहा है। यहाँ पे अगर आप कंसीडर करते हैं ये स्टॉक को, यहाँ पे सीधा सीधा वन ट्रिपल फोर तक लेके चलते हैं, यहाँ पे सीधा सीधा आपको एक 50% का गेन देखने को मिल सकता है। एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। अभी देखिए ऐसा रिलैक्सो में कभी कभी टाइम मिलता है, टाइम आता है जो कि आर एस आई 30 के लेवल पे जाता है, नहीं तो ये रिलैक्सो में कभी भी इतना बड़ा करेक्शन नहीं होता है। बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स, इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। आप अगर देखेंगे ना तो यहाँ पे कितना जबरदस्त रिटर्न दिया है। देखिए यहाँ पे रिलैक्सो में देखिए आपकी कितना बड़ा रिटर्न दिया इसने, पहले भी मार्केट में जबरदस्त रिटर्न कमा के दिया है। देखिए यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर हम देखते हैं, यहाँ पे छः छः हज़ार छः सौ अस्सी परसेंटेज का रिटर्न कमा के दिया है, Multibagger रिटर्न रहा है, ठीक है। अगर कंपनी का मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप भी है, ठीक है। और अपना फूड फूडवेयर सेगमेंट में भी एक बढ़िया लीडर है। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि मार्केट लीडर भी है अपना सेगमेंट में, बजाज फिनसर्व है। फ्रेंड्स ये स्टॉक में भी आपका पोर्टफोलियो में होना चाहिए, जिनका पोर्टफोलियो साइज है ठीक ठाक है, मतलब बड़ा पोर्टफोलियो साइज है, तो ये स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ये बारह तेरह हज़ार रुपये का स्टॉक है। तो यहाँ पे सीधा सीधा आपको फिफ्टी वन परसेंटेज का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स ये जो भी स्टॉक आपको बता रहा हूँ ना, ये सारे मेरा पोर्टफोलियो में है, डिस्क्लेमर के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। यही सारे स्टॉक में अगर आप न्यूली Stock Market में एंटर किए हैं, ये सारे स्टॉक आप रखेंगे ना तो आपको कभी भी Stock Market में लॉस नहीं होगा। दूसरा चीज है, आप में से कौन सा स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिए, आपके पास में कौन सा स्टॉक है और आपका कौन सा फेवरेट स्टॉक है, आपको Multibagger रिटर्न दे सकता है। आप अपना जो राय है कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम आरएसआई के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे आरएसआई का भी लेवल देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप अगर देखेंगे इसका जो आरएसआई का लेवल है अभी 34 के पास में चल रहा है, जो कि 30 के नीचे भी जा चुका था। अभी देखिए उसके बाद में आप अगर एक चीज देखेंगे, यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है और एक ग्रेट कंपनी है, ठीक है। तो ये स्टॉक भी आपका पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे, सबको पता है फ्रेंड्स, ये, ये जो बिजनेस में ना, ये एशियन पेंट है, मार्केट लीडर है, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्टॉक भी आपका पोर्टफोलियो में होना चाहिए। अगर है आपका पोर्टफोलियो में तो ठीक है, अगर आप कंजर्वेटिव मोड में बाय करना चाहते हैं 2670 का लेवल पे जरूर इंतजार करना चाहिए। लेकिन अभी अगर आप बाय करना चाहते हैं तो भी बाय करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अभी से अगर आप बाय करेंगे तो यहाँ पे सीधा सीधा कितना परसेंटेज का आपको प्रॉफिट मिल रहा है, यहाँ पे 26% का प्रॉफिट मिल रहा है। लेकिन स्टॉक में अगर थोड़ा सा भी करेक्शन होता है तो भी आप यहाँ पे और थोड़ा सा माल अक्यूमुलेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। एक मार्केट लीडर है, इसके स्टॉक भी आपका पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। आप देखिए यह क्या Multibagger रिटर्न कमा के दिया है। यहाँ पे एशियन पेंट के बारे में हम बात कर रहे हैं। देखिए एशियन पेंट में आप अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, एक साल में भी यहाँ पे माइनस फोर परसेंट लॉस में है, लेकिन पाँच साल का चार्ट पैटर्न जब देखेंगे ना तो यहाँ पे बहुत बड़ा रिटर्न मिला है, वन फोर्टी सेवन परसेंटेज का रिटर्न दिया है। और अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में 16,500 परसेंटेज का यहाँ पे रिटर्न दिया है। एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे एस्ट्रल है फ्रेंड्स, एस्ट्रल पाइप भी आपका पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक स्टॉक में अगर आप इंपॉर्टेंट लेवल का इंतजार करना चाहते हैं, यहाँ पे 570 का लेवल पे कंजर्वेटिव मोड में इंतजार कर सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से आप यहाँ से भी अगर बाय करना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि इतना बड़ा करेक्शन नहीं, ओनली सिक्स परसेंटेज का करेक्शन है। अगर आपको लगता है यहाँ तक गिरेगा तो यहाँ पे थोड़ा सा क्वांटिटी ले लीजिए, ठीक है, अपना पोर्टफोलियो का थ्री परसेंट ले लीजिए। अगर और थोड़ा सा करेक्शन होता है और सिक्स सेवन परसेंटेज का करेक्शन होता है तो यहाँ पे और टू परसेंटेज ले सकते हैं, आपका एवरेज प्राइस भी हो जाएगा। और यहाँ पे अगर आप बाय करना चाहते हैं सीधा सीधा सिक्सटी परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है। अगर आप अभी के करंट मार्केट प्राइस से अगर बाय करना चाहते हैं तो भी आपको फिफ्टी परसेंटेज का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स, ये सारे को सारे स्टॉक आपका एक साल में टारगेट जरूर अचीव कर लेगा, उससे पहले भी आपका अचीव हो सकता है, ये सारे स्टॉक का टारगेट है। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे, ये भी एक लार्ज कैप कंपनी है फ्रेंड्स। यहाँ पे बर्जर पेंट है, बर्जर पेंट में भी बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ये स्टॉक में इतना बड़ा करेक्शन कभी भी आज तक देखने को नहीं मिला है, ठीक है। और टाइम करेक्शन देखिए कितना टाइम करेक्शन भी काफी दिन हो चुका है ये स्टॉक में, ठीक है। अगर आप अभी भी बाय करते हैं ना, अभी देखिए कौन सा मंथ पे लेवल पे बाय कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे अभी अगर आप बाय करते हैं तो यहाँ पे ट्वेंटी, ठीक है, मतलब दो साल ढाई साल पुराना प्राइस पे आप स्टॉक में बाय कर रहे हैं, पोजीशन बना रहे हैं, तो आपके लिए कितना बढ़िया मौका है ये स्टॉक में सोच सकते हैं आप। सीधा को सीधा यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है और बहुत बढ़िया कंपनी है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि स्मॉल कैप कंपनी है। अगर थोड़ा सा आप रिस्क ले सकते हैं स्टॉक में और यहाँ पे जबरदस्त गेन देखने को मिल सकता है। अगर दो साल तक आप अगर स्टॉक में होल्ड करते हैं ना, दो से डेढ़ साल में आपको 93% परसेंटेज का गेन देखने को मिल सकता है। एक बहुत बढ़िया स्टॉक है और आगे आने वाले टाइम पे ये जिस बिजनेस में है तो यहाँ पे हो सकता है ये मिड कैप स्टॉक बन जाएगा, फिर बाद में लार्ज कैप भी बन सकता है। बहुत बड़ा पोटेंशियल है स्टॉक में है, जो कि कैम्स है। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आरती इंडस्ट्रीज है। फ्रेंड्स, इस, इसको भी मैंने ये जो भी स्टॉक में बता रहा हूँ ना फ्रेंड्स, इस सारे स्टॉक का एनालाइज आपको देखना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि किसी भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं उसका डिटेल एनालिसिस आपको यहाँ पे मिल जाएगा जरूर। यहाँ पे एशियन पेंट का भी डिटेल एनालिसिस मिल जाएगा, जुबिलेंट फूड्स का भी डिटेल एनालिसिस मिल जाएगा। सारे स्टॉक जो भी स्टॉक मैं यहाँ पे कंसिडर करूंगा, यहाँ पे एस्ट्रल का भी डिटेल एनालिसिस है, बजाज फिनसर्व का भी है, यहाँ पे श्री सीमेंट है, जो जो स्टॉक का भी मैं यहाँ पे डिस्कशन कर रहा हूँ सबका डिटेल एनालिसिस बना हुआ है, सबका डिटेल एनालिसिस जरूर देखिए, मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि stock market में अगर आप किसी भी स्टॉक में आप एंट्री लेते हैं ना, कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस और कंपनी का सारे पैरामीटर आप चेक करना जरूरी है, क्योंकि कंपनी का आरओसी कितना है और डेट टू इक्विटी रेशियो कितना है और वहाँ पे कंपनी प्रॉफिटेबल बिजनेस में है कि नहीं और कंपनी कितना साल से बिजनेस में है, हर एक चीज़ आपको सोच समझ के लेना है, क्योंकि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हमने आया मैंने आपको बता दिया आप इमीडिएटली बाय कर लेंगे। मैं बल्कि बताता हूँ आपको, सही सही स्टॉक बताता हूँ जो अपना पोर्टफोलियो में लेता हूँ, लेकिन फिर भी एक कैपिटल आपका है, पैसे आपका है। अगर आप खुद stock market में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपका पैसे को आपको खुद को प्रोटेक्ट करना जरूरी है, क्योंकि stock market में बोल तो दूंगा मैं बहुत सारा स्टॉक है, लेकिन स्टॉक जब गिरता है ना उस टाइम पे हमारा कॉन्फिडेंट भी लूज हो जाता है। तो मैं ये चाहता हूँ आप अपना एनालिसिस खुद कीजिए और थोड़ा सा होम होमवर्क कीजिए। देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप करना है। यहाँ पे आप सीधा सीधा यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे मैंने बेसिक बिगनर Stock Market वाला वीडियो बनाया हूँ, ये वीडियो पूरा को पूरा देखिए। यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ आपको सीखने को मिल सकता है। ट्रेडिंग जर्नल कैसे मेंटेन करते हैं, मूविंग एवरेज कैसे मेंटेन करते हैं, और यहाँ पे चार्ट पैटर्न कैसे स्टडी करते हैं, टिकट टिप में कैसे यूज करते हैं, सारे चीज़ आप देख, देख के सीख सकते हैं। उसके साथ में swingtrade स्टॉक है, यहाँ पे मैंने 400-500 वीडियो बनाया हो, जाके देख लीजिए यहाँ पे कितना टारगेट हमारा अचीव हुआ है। मैंने बिनती ऑर्गेनिक बताया था, वहाँ पे टारगेट अचीव हुआ है। बहुत सारे स्टॉक में अपना टारगेट भी अचीव हुआ है और काफ़ी सारे स्टॉक में टारगेट अचीव भी नहीं हुआ है। मैं वो चीज़ एडमिट भी करता हूँ, लेकिन जो नहीं हुआ है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं उस स्टॉक में से लॉस में सेल करके निकल चुका हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जो भी सारे फंडामेंटल स्टॉक मैंने सिलेक्ट किया हूँ वो सारा फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, लो डेट कंपनी है और कंपनी का बिजनेस भी बहुत बढ़िया है, बिजनेस प्रॉफिट में है उसी के साथ में, और कंपनी का आर ओ सी 15% का एबव है और प्रमोटर का होल्डिंग भी अच्छा है। ये सारी चीज़ मैं देख समझ के लिया हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं सारे स्टॉक में अपना पोजीशन अभी भी होल्ड करके चल रहा हूँ। अभी आरती इंडस्ट्रीज में मेरे लग, मुझे लगता है यहाँ पे भी बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। आपको सीधा सीधा है एक दो महीने में ये आपको थर्टी परसेंटेज तक का गेन देखने को मिल सकता है। अगर आप एक साल तक भी होल्ड करेंगे ना तो यहाँ पे फिफ्टी थ्री परसेंटेज का गेन देखने को मिल सकता है। जबरदस्त कंपनी है फ्रेंड्स। आपको ये मैं ये मैं बताना चाहूँगा कि इसने जबरदस्त Multibagger बना के दिया है अपना इन्वेस्टर को। देखिए यहाँ पे अगर आप चार्ट पैटर्न देखते हैं एक साल में, देखिए एक साल में यहाँ पे एट नाइन परसेंटेज का करेक्शन है, लेकिन पाँच साल में देखिए पाँच साल में टू सेवेंटी एट परसेंटेज का यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न दिया है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में अट्ठाईस हजार परसेंटेज का रिटर्न दिया है, ठीक है। तो शुरुआत में मुझे मेरे साथ में क्या होता था, मैं Multibagger स्टॉक तो बाय करके ले लेता था, लेकिन उसके बाद में जब करेक्शन होता था ना उस टाइम पे मैं पैनिक में सोल सेल कर देता था, क्योंकि जब न्यूज व्यूज देखता था काफ़ी सारे सोशल मीडिया में तो वहाँ पे बोलते थे कि और भारी गिरावट होने वाला है तो सेल कर दो। इसे सेल करके मैंने बहुत सारा लॉसेस किया हूँ। लेकिन जब फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेते हैं, पेशेंस के साथ में हमें होल्ड करना भी जो बहुत जरूरी है, तब भी तो हम Stock Market में पैसे कमा पाएंगे, ठीक है। ये स्टॉक भी आपका पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, वो थोड़ा सा महंगा स्टॉक बल्कि जरूर है, लेकिन ये स्टॉक में भी बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। आप अगर यहाँ पे पोजीशन बना के चलते हैं, सीधा सीधा आपको ये टारगेट जो है ना आपको बहुत जल्दी अपना टारगेट अचीव करा सकता है। यहाँ से देखिए कितना परसेंटेज का गेन है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सीधा सीधा आपको twenty percentage, twenty two percentage का गेन आपको एक दो महीने में जरूर अचीव हो सकता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा इसमें लंबा टाइम के लिए वो होल्ड करना चाहते हैं, सिक्स मंथ्स के लिए, आपका ये जो टारगेट मैं बोल रहा हूँ ना, ये टारगेट भी जरूर आपका अचीव करके देगा, ठीक है। देखिए कितना परसेंटेज का गेन अभी से हो सकता है ये स्टॉक में, अभी से लेके वहां तक का एक forty two, forty three percentage का गेन है। फ्रेंड्स मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, मेरा जो एक्सपेक्टेशन है थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन है। अगर थर्टी परसेंट एक्सपेक्टेशन हम मीट कर लेते हैं, अपना पोर्टफोलियो जबरदस्त तरीके से ग्रो होता है, ठीक है, जबरदस्त तरीके से ग्रो होता है। और उसमें जबरदस्त तरीके से मतलब देखिए देखिए, अगर हम 30 परसेंट सी के हिसाब से चलते हैं, अपना पोर्टफोलियो यहाँ पे ढाई साल में डबल हो सकता है। उसी के साथ में आप अगर कंसिस्टेंटली अगर swingtrade करेंगे तो वहाँ पे आपका पोर्टफोलियो टेन इयर्स में एक बहुत बड़ा पोर्टफोलियो बन सकता है, फोर्टीन टाइम्स ग्रो हो सकता है, ठीक है। मैंने बहुत सारे वीडियो में उसका कैलकुलेशन भी दिखाया हूँ, ठीक है। आप अगर देखना चाहते हैं जरूर जाके वहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए अभी ओपन हो चुका है, मैं आपको कैलकुलेटर में भी बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए, अगर हम किसी भी Stock Market में अभी वन लाख का इन्वेस्टमेंट लेके चलते हैं और अपना पोर्टफोलियो में swingtrade करके थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन रखते हैं और दस साल में हमारा यहाँ पे फोर्टीन लाख बन सकता है, थर्टीन पॉइंट सेवन एट, ठीक है। तो यहाँ पे चौदह लाख रुपए बन रहे हैं, मतलब फोर्टीन टाइम्स ग्रो हमारा हो रहा है यहाँ पे दस साल में। कंसिस्टेंसी के साथ में हमें करना पड़ेगा, जहां पे प्रॉफिट बुकिंग करना है वहीं पे करना ही पड़ेगा। अगर हम बीस साल तक ऐसे लेके चलते हैं अपना स्ट्रैटेजी के हिसाब से, तो यहाँ पे 190 टाइम्स ग्रो हो सकता है, वन करोड़ नाइन्टी लाख रुपए हो सकता है एक लाख कैपिटल से, ठीक है। और जो एसआईपी करना चाहते हैं वो तो अलग से और भी ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज सीख समझ के करना रहेगा और बहुत बढ़िया पैसा बनेगा फ्रेंड्स। यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे। अगर आपको कुछ सवाल है तो मुझे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं मेरा नंबर दे देता हूँ, आप मेरे साथ जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं अगर पर्सनली आप कांटेक्ट करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आफेल इंडिया में भी बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे मुझे लगता है ये जो 61 62 परसेंटेज का गेन है, ये आपको एक साल में उससे पहले भी अचीव करा लेगा और 84 परसेंटेज का गेन भी मुझे लगता है एक साल से पहले जरूर अचीव हो जाएगा। बहुत बढ़िया कंपनी है, लेकिन ये क्या है ना, बहुत वोलेटाइल स्टॉक है। कभी अगर गिरता है ना, स्मॉल कैप स्टॉक है, भारी बुरी तरीके से भी गिरता है, जब भागता है भी बहुत जबरदस्त तरीके से भागता है, ठीक है। ये स्टॉक के ऊपर आपका बिल्कुल नजर रहना चाहिए। मुझे लगता है ये एक सही टाइम है ये स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए। नेक्स्ट कंपनी में बात करेंगे जो कि डिक्सन टेक्नोलॉजी है। फ्रेंड्स, ये भी एक जबरदस्त Multibagger स्टॉक है, सेवेंटी परसेंटेज का आपको मुनाफा हो सकता है, प्रॉफिट हो सकता है ये स्टॉक में अभी अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं तो, ठीक है। अभी 3400 का लेवल पे ट्रेडिंग हो रहा है, इसका जो टारगेट है 5800 का लेवल टारगेट के लिए आप लेके चल सकते हैं अपना पोर्टफोलियो में। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि एच डी एफ सी बैंक है। फ्रेंड्स, ये भी बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है, काफी दिन से कंसोलिडेशन में चल रहा है। इसका मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि इसका पोटेंशियल खत्म हो गया। तो यहाँ पे भी सीधा सीधा आपको यहाँ से अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं, सीधा सीधा यहाँ तक का लेके चलते हैं, आपको सीधा सीधा twenty three percent, twenty four percentage का गेन मिल सकता है, जो कि सिक्स मंथ्स के अंदर जरूर अचीव हो जाएगा ये सारे टारगेट, ठीक है। अगर आप किसी भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये वीडियो लॉन्ग टर्म और swingtrade दोनों के लिए है। और आप जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए आपके पास में कौन सा स्टॉक है। नेक्स्ट स्टॉक है फ्रेंड्स, यहाँ पे एचसीएल टेक्नोलॉजी है फ्रेंड्स। ये स्टॉक में सीधा सीधा यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे थर्टी सेवन परसेंटेज का गेन मिल सकता है, लेकिन इसके बाद में और एक भी टारगेट है फ्रेंड्स। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक reverse head and shoulder pattern build हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इस हिसाब से इसका टारगेट भी बहुत जबरदस्त तरीके से ग्रो हो सकता है। यहाँ से लेके सीधा सीधा अगर आप यहाँ पे मेजर करेंगे तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा टारगेट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो लेकिन आप अगर पहला टारगेट पे प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, नहीं तो ये सेकंड टारगेट जो है सेवनटीन हंड्रेड थर्टी के पास में लेके चल सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि टीसीएस है। फ्रेंड्स यहाँ पे एक swingtrade का अपॉर्चुनिटी है, सीधा सीधा यहाँ से 18% का गेन आपको मिल सकता है 2-3 मंथ्स के अंदर, ठीक है। तो मुझे लगता है ये स्टॉक में भी एक बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी है और रिस्क भी नहीं है। देखिए इसका ये सब कंपनी में आरएसआई का लेवल देखिए क्या आ चुका है, इसमें भी एक आरएसआई का लेवल 37 पे आ चुका है। ये बहुत बड़ा क्या है कि ये सारे स्टॉक में ना करेक्शन का गुंजाइश बहुत कम है, लार्ज कैप स्टॉक है, मार्केट लीडर है, ठीक है। तो ये स्टॉक में भी आपका इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। उसके बाद में एक कंपनी है, ये कंपनी भी एक कोई कम कंपनी नहीं है, यहाँ पे भी एक बहुत बढ़िया कंपनी है, पिडिलाइट है। फ्रेंड्स अपना सेक्टर में मार्केट लीडर है, मोनोपोली भी रखता है बिजनेस में, ठीक है, जो कि फेविकल आदेशी बिजनेस में है। तो यहाँ पे एक सीधा सीधा एक 27% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया स्टॉक है, इसको भी आप अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, कोई इसमें इतना बड़ा रिस्क भी नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद में जो कंपनी के बारे में बात करेंगे ये भी एक मोनोपोली बिजनेस है फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर आप एंट्री लेके चलते हैं सीधा सीधा यहाँ पे एक 82% का गेन मिल सकता है, जो कि 1194 तक लेके चल सकते हैं। और यहाँ पे एक बहुत बढ़िया लेवल पे चल रहा है, 652 का लेवल पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। उसके बाद में फ्रेंड्स एक बात करेंगे जो कि अपना सेगमेंट में अभी न्यूली एंटर किए हैं, अपना ये सेगमेंट में कंप्यूटर भी इतना नहीं है, जो कि एसबीआई कार्ड के लिस्टेड कंपनी है, जो कि कार्ड क्रेडिट कार्ड बिजनेस में, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे लगता है यहाँ पे बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे आने वाले टाइम पे बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न बन सकता है। और आप अगर 2 साल इस स्टॉक में अपना होल्डिंग बना के रखते हैं, मुझे लगता है ये जो टारगेट है ना 1591 का टारगेट जरूर अचीव कर सकता है, क्योंकि इसका जो आईपीओ आया है ना, आईपीओ का लेवल पे ही अभी चल रहा है। देखिए अभी ये स्टॉक जो हो मतलब अभी 2 साल हो चुका है, लेकिन अभी आईपीओ का लेवल पे ही चल रहा है, ठीक है। तो इसी हिसाब से मुझे यहाँ पे लगता है यहाँ पे आगे आने वाले टाइम पे बढ़िया सा गेन दे सकता है, सीधा सीधा आपका डबल करा सकता है, ठीक है। तो ये स्टॉक में भी आपका इन्वेस्टमेंट होना ही चाहिए, लार्ज कैप कंपनी, इसमें कोई डरने का कोई रीजन नहीं है। नेक्स्ट कंपनी है फ्रेंड्स, यहाँ पे H D F C M C में भी बिल्कुल आप इग्नोर मत कीजिए, क्योंकि किसी भी टाइम पे यहाँ पे इतना बड़ा फ्लो आएगा, यहाँ पे ये स्टॉक में जबरदस्त तेजी देखने को मिल सकता है, सीधा सीधा एक 85% का गेन देखने को मिल सकता है। ये स्टॉक में डिविडेंड भी बहुत जबरदस्त डिविडेंड भी देता है ये कंपनी, ठीक है। तो ये कंपनी भी आपका पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे एफएमसीजी बिजनेस में डाबर है फ्रेंड्स, मैं अभी हिंदुस्तान यूनिलीवर क्यों नहीं बोल रहा हूँ आप बोलेंगे, नेशनल क्यों नहीं बोल रहा हूँ आप बोलेंगे। फ्रेंड्स वो स्टॉक अभी वहाँ पे बॉटम से निकल चुका है, तो इससे पहले मैंने बहुत बार आपको बताया हूँ हिंदुस्तान यूनिलीवर ले लीजिए, ले लीजिए। अगर आपको आपने अगर मेरा पुराना वीडियो देखा है, अगर कहीं पे मैंने बताया क्यों नहीं बताया, वो डिस्क्रिप्शन में आप जरूर लिखिए, अपना कमेंट दीजिए कि मैंने बताया हूँ करके हिंदुस्तान यूनिलीवर में आप प्रॉफिट में हैं। तो यहाँ पे देखिए डाबर में अभी सीधा सीधा एक swingtrade में 15% का गेन मिल सकता है 2-3 महीने में। अगर आप यहाँ पे सीधा सीधा लेके चलते हैं 31% का गेन है, तो यहाँ पे ये बहुत जल्दी अपना टारगेट अचीव करा सकता है। और मार्केट लीडर के साथ में रहेंगे ना, आपका पोर्टफोलियो भी सेफ रहेगा और आपका कैपिटल जो है रिस्क में रहेगा भी नहीं, ठीक है। तो इसीलिए मैं सर ये लार्ज कैप स्टॉक आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट कंपनी है फ्रेंड्स, ये जो है नेक्स्ट 50 कंपनी में है।
तो हावेल्स इंडिया है, हावेल्स इंडिया भी एक बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न दे सकता है आगे आने वाले दिनों में। देखिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पहले से यहाँ पे प्रॉफिट तो बुकिंग कर चुका हूँ, जो कि रिवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न में अभी सेम टू सेम अभी यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, ठीक है। अभी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लेफ्ट शोल्डर बन चुका है, यहाँ पे रिवर्स साइड बन रहा है, उसके साथ में राइट शोल्डर बनने के बाद में यहाँ पे स्टॉक यहाँ पे चलना चालू कर लेगा, जो कि यहाँ से सीधा सीधा 62% का गेन देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आप यहाँ तक लेके चलेंगे तो यहाँ पे 1488 पे भी आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, जो कि 26% का गेन देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स। ये भी एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। फ्रेंड्स मैंने आपको 20 स्टॉक बताया, तो आपके पोर्टफोलियो में अभी कौन सा स्टॉक है और आपको क्या लगता है कौन सा स्टॉक आपको Multibagger रिटर्न दे सकता है, आप अपना कमेंट सेक्शन में जरूर सुझाव दे सकते हैं फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मेरा फ़ोन नंबर मिल जाएगा, तो वहाँ पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं और अपना पोर्टफोलियो को बहुत बढ़िया तरीके से आगे कैसे ग्रो होगा उस चीज़ का मैं आपको जरूर समझाने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।